दोस्तों, आप सभी का OnlytopStudy चैनल पर स्वागत है। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं भारत के प्रमुख अभ्यारण्य और इनसे संबंधित टॉप 40 GK के क्वेश्चन आंसर्स को देखने वाले हैं, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। तो आप इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से पूरा एंड तक देखिएगा। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, किस वन्यजीव अभ्यारण्य का नाम बदलकर शहीद चंद्रशेखर आजाद पक्षी अभ्यारण्य रख दिया गया है? मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा नवाबगंज अभ्यारण्य का, यानी कि नवाबगंज का जो अभी नया नाम है शहीद चंद्रशेखर आजाद पक्षी अभ्यारण्य है। दोस्तों ये उत्तर प्रदेश में है, ये पॉइंट भी आप लोग नोट कर सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन आता है, राजस्थान में पक्षी अभ्यारण्य जो साइबेरियन क्रेन के लिए प्रसिद्ध है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल केवलादेव घाना इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा, यानी कि क्वेश्चन नंबर टू का सही उत्तर आपका डी हो जाएगा। दोस्तों तीसरा क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा गोवा का पहला वन्यजीव अभ्यारण्य है? मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा भगवान महावीर, यानी कि मोलेम इसको कहा जाता है, वन्यजीव अभ्यारण्य इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा। तो तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर आपका सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, गौतम बुद्ध पक्षी अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? मेरे प्यारे दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर क्या रहेगा? गया में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर का। मेरे प्यारे दोस्तों पांचवा क्वेश्चन है, भीतरकनिका वन्यजीव अभ्यारण्य भारत के किस राज्य में स्थित है? तो पांचवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ये स्थित है उड़ीसा में, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका सी रहने वाला है। मेरे प्यारे दोस्तों अगर आप कंप्लीट तैयारी कवर करना चाहते हैं किसी भी एग्जाम के लिए तो इन सभी क्लासेस के टाइमिंग को नोट करिए, चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना, नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की PDF को जरूर डाउनलोड कर लेना, क्योंकि इसमें complete GK, complete science, complete current affair और Computer मिल जाता है और मात्र वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ में। इसको आप कैसे डाउनलोड कर पाएंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, या फिर व्हाट्सअप नंबर या फिर वेबसाइट पे जाके भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। छठा क्वेश्चन आता है, लाख बहोसी अभ्यारण्य खालिस्तान में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? आ, ये स्थित है मेरे प्यारे दोस्तों कन्नौज में, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है सातवां, चिलचिला वन्यजीव अभ्यारण्य में खालिस्तान प्रकार की वनस्पति पाई जाती है। मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर रहेगा वह हो जाएगा दोस्तों बिल्कुल सूखी पर्णपाती इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा, यानी कि सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बी होने वाला है।
अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, चंद्रशेखर आजाद पक्षी अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? ये भी क्वेश्चन दोस्तों इंपॉर्टेंट हो सकता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा वह आपका उन्नाव हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर एट का। ठीक है, अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, बीर मोती बाग वन्यजीव अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा आपका बिल्कुल पंजाब में, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर नाइन का। क्वेश्चन नंबर टेन आता है, फकीम वन्यजीव अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? दोस्तों दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा आपका? बिल्कुल ये है नागालैंड में स्थित, यानी कि दसवें क्वेश्चन का जो सही उत्तर रहेगा दैट इज ऑप्शन सी, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, कपरवास वन्यजीव अभ्यारण्य को आधिकारिक तौर पर वर्ष खालिस्तान में वन्यजीव अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया गया था। तो कपरवास वन्यजीव अभ्यारण्य को दोस्तों जो है आधिकारिक तौर पर किस वर्ष में? राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा 1987 में वन्यजीव अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया गया था। तो राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा ग्यारहवें क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य भारतीय उपमहाद्वीप में दर्ज की गई पक्षी प्रजातियों का 30% भाग रखता है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूर याद रखिएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ओखला, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से किस राज्य में पकुआई वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है? दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल अरुणाचल प्रदेश। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, यानी कि option A is the right answer. दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, किशनपुर वन्यजीव अभ्यारण्य कौन से राज्य में स्थित है? दोस्तों ये स्थित है आंध्र प्रदेश में, यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, इनमें से कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य मध्य प्रदेश में स्थित है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, सोना नदी वन्यजीव अभ्यारण्य इनमें से किस राज्य में स्थित है? दोस्तों ये स्थित है उत्तराखंड में, यानी कि क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा।
दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा वन्य जीव अभ्यारण्य हरियाणा में स्थित है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा सुल्तानपुर पक्षी अभ्यारण्य, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, कौन सा वन्य जीव अभ्यारण्य किठम झील अभ्यारण्य के रूप में भी जाना जाता है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? ये जाना जाता है दोस्तों सूर सरोवर पक्षी अभ्यारण्य, यानी कि 18वें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका सी रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, कई बार एग्जाम में आ चुका है, यूपीएसआई में भी ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य दमन और दीव में स्थित है? दोस्तों ये क्वेश्चन जो है दिल्ली पुलिस में पूछा गया था और इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सही है, फुडम वन्यजीव अभ्यारण्य 1991, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका दोस्तों सी हो जाएगा। तो यह आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है दोस्तों, कंवल बाग अभ्यारण्य खालिस्तान में है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जरा बताइएगा। तो राइट आंसर दोस्तों तेलंगाना हो जाएगा, यानी कि 20वें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका सी रहने वाला है भाई। अगला क्वेश्चन आता है, उदयपुर वन्य जीव अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? मेरे प्यारे दोस्तों उदयपुर वन्य जीव अभ्यारण्य बिहार राज्य में स्थित है, यानी कि right answer is option C, ये आपको याद रखना है 21वें क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, निम्नलिखित में से किस राज्य में गोमती वन्य जीव अभ्यारण्य स्थित है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा त्रिपुरा, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 22 का, ये आपको याद रखना है। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, आंध्र प्रदेश में स्थित कोलेरू झील को भारत के निम्नलिखित में से किस वन्य जीव संरक्षण अधिनियम के तहत वन्य जीव अभ्यारण्य घोषित किया गया है? और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा। इसका जो सही आंसर रहेगा वो वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 23 का भाई। अगला क्वेश्चन आता है, प्रसिद्ध वलनाडु वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ये स्थित है तमिलनाडु में, यानी कि 24वें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका डी रहेगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सर्वप्रथम किस पक्षी विहार की स्थापना की गई? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा नवाबगंज पक्षी विहार की, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 25 का। अभी इसका नाम क्या हो गया दोस्तों, नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैंने स्टार्टिंग में आपसे ये पूछा भी था और बताया भी था। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, तृष्णा वन्यजीव अभ्यारण्य निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में स्थित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा दोस्तों क्या है। इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा त्रिपुरा, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 26 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, कुनो वन्यजीव अभ्यारण्य निम्न में से किस राज्य में स्थित है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा मध्य प्रदेश में, यानी कि राइट आंसर सी रहेगा क्वेश्चन नंबर 27 का। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, जुलाई 2020 में किस राज्य में देहिंग पटकाई वन्यजीव अभ्यारण्य को एक राष्ट्रीय उद्यान में उन्नत करने का निर्णय लिया है? तो 28वें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल असम दोस्तों राइट आंसर रहेगा, यानी कि C is the right answer. अगला क्वेश्चन आता है, फंडसाइड वन्यजीव अभ्यारण्य खालिस्तान में है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा महाराष्ट्र, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 29 का। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य खालिस्तान राज्य में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा केरल राज्य में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टी का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारत के किस राज्य में केन वन्यजीव अभ्यारण्य यानी कि के डब्ल्यू एस स्थित है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा आपका, तो के डब्ल्यू एस जो स्थित है ये आपका अरुणाचल प्रदेश में, यानी कि राइट आंसर इज सी, ये आपको याद रखना है। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा वन्यजीव विहार कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा यहाँ पर उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा वन्यजीव, हाँ तो महावीर स्वामी वन्यजीव विहार जो कि कहाँ पर है? ललितपुर में, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा दोस्तों। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एसएससी में भी आ चुका है कई बार। अगला क्वेश्चन है, बालूखंड वन्यजीव अभ्यारण्य खालिस्तान में स्थित है। और देखिए मैं आपसे लाइक करने के लिए स्टार्टिंग से अभी तक नहीं बोला है, अगर आपको क्वेश्चंस का लेवल अच्छा लग रहा है, पढ़ाने का तरीका फटाफट क्वेश्चंस कवर करा रहा हूँ, अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ यार लाइक भी कर दिया करें। अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं उन तक भी जरूर शेयर कर दिया करें, ठीक है। तो तैंतीसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन हो जाएगा उड़ीसा, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का। और देखिए इसी प्रकार से मैंने पूरा का पूरा आपको जी के Science सब कुछ कवर करा रखा है Topic Wise, तो आप प्लेलिस्ट से पढ़िए दोस्तों, मैं प्लेलिस्ट के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं। एक प्लेलिस्ट को पकड़ लीजिए, Science की प्लेलिस्ट अगर उठा लेते हैं तो Science की एक भी वीडियो को मिस मत करिए, चाहे दस दिन लगे, चाहे बीस दिन लगे, चाहे दो महीने लगे, बट हर एक वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिए। बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने सा, सारी चीज़ें कवर करा रखी है, हर एक टॉपिक पर वीडियो मिल जाएगी आपको। चौंतीसवां क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में स्थित है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बनेर घटा राष्ट्रीय उद्यान, यानी कि राइट आंसर बी रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, चिमनी वन्यजीव अभ्यारण्य भारत के किस राज्य में स्थित है?
दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा केरल में, यानी कि C is the right answer. अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का कौन सा पक्षी अभ्यारण्य विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? घाना पक्षी अभ्यारण्य भरतपुर में है, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तर भारत में एक त्रिराज्यीय संरक्षित क्षेत्र है जो गंभीर रूप से लुप्त प्राय घड़ियाल और डॉल्फिन के लिए भी प्रसिद्ध है? तो सैंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? इसका जो सही उत्तर रहेगा दैट इज ऑप्शन सी रहेगा दोस्तों, राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य। ठीक है, ये आपको याद रखना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। अगला क्वेश्चन आता है, गर्म पानी अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? दोस्तों अड़तीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ये स्थित है असम राज्य में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन केवलादेव घाना पक्षी अभ्यारण्य के नाम से भी जाना जाता है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा इसमें भरतपुर राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों राइट आंसर रहेगा, यानी कि थर्टी नाइन का राइट आंसर आपका बी रहने वाला है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, नंदना कानन वन्यजीव अभ्यारण्य निम्न राज्यों में से किसमें स्थित है? तो नंदन कानन वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये दोस्तों स्थित है उड़ीसा राज्य में, यानी कि राइट आंसर डी रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी का, ये आपको याद रखना है। उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा पक्षी अभ्यारण्य दोस्तों, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा लाख बहोसी अभ्यारण्य, यानी कि राइट आंसर डी रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन का। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा क्षेत्रवार वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा नौरादेही, यानी कि राइट आंसर सी रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी दोस्तों टू का। तो अब एक क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ये हमारा टेस्ट का क्वेश्चन है और इसी वीडियो से है। सबसे खास बात है कि अगर आप लोगों ने वीडियो ध्यान से देखी है तो इस क्वेश्चन का आंसर हंड्रेड परसेंट आप लोग बता सकते हैं। क्वेश्चन है, फकीम वन्य जीव अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर हर एक स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ये वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आप कंप्लीट तैयारी कवर करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन रखना, आगे आने वाली सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। 6000 में जो क्वेश्चन आंसर्स की PDF है हमारी, जिसमें कंप्लीट GK आपकी हो जाएगी, Complete Science, Current Affairs और Computer हो जाएगा। इसको मात्र वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ में आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप केवल Science या फिर केवल GK डाउनलोड करना चाहते हैं तो वो भी डाउनलोड कर सकते हैं, उनके भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।